राष्ट्रपति चुनाव को लेकर वीरवार को नॉमिनेशन प्रक्रिया शुरू होने वाली है। इसे लेकर प्रदेश भाजपा के सभी विधायकों को चंडीगढ़ पहुँचने के आदेश पार्टी हाईकमान की तरफ से जारी हुए हैं। विधायक दल की बैठक के लिए सभी विधायकों के चंडीगढ़ जाने की सूचना संसदीय कार्य मंत्री सुरेश भारद्वाज की ओर से दी गई है। संसदीय कार्य मंत्री सुरेश भारद्वाज ने कहा कि विपक्ष का उम्मीदवार किसी भी सूरत में जीत दर्ज नहीं कर सकता। ऐसे में विपक्ष को एक ट्राइबल महिला के विरोध में केवल सांकेतिक तौर पर उम्मीदवार खड़ा करना नहीं चाहिए। फारूक अब्दुल्ला और बालकृष्ण गांधी ने राष्ट्रपति उम्मीदवार बनने से मना कर दिया है। विपक्ष को इस बात को समझना चाहिए और ट्राइबल महिला को बिना किसी शर्त समर्थन देना चाहिए। संसदीय कार्य मंत्री सुरेश भारद्वाज ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हर वर्ग को प्रतिनिधित्व देने वाले अपने निर्णय को एक बार फिर सही साबित किया है। इससे पहले अनुसूचित जाति से संबंध रखने वाले रामनाथ कोविंद ने भी राष्ट्रपति रहते हुए बेहतरीन काम किया। अब आदिवासी महिला राष्ट्रपति के रूप में देश की बागडोर संभालेंगी। ऐसे में विपक्ष को भी एक महिला और आदिवासी के समर्थन में आकर अपने सांकेतिक उम्मीदवार को नहीं देना चाहिए।
राष्ट्रपति का चुनाव होना है। हर एक स्टेट प्रदेश के जो हमारे सांसद है और विधायक हैं, वो इसमें मतदाता होते हैं और इलेक्टर भी होते हैं और साथ ही साथ जो है वो नॉमिनेशन भी उन्हीं के द्वारा किया जाता है। तो इस दृष्टि से जो है वो कल चंडीगढ़ में जो है वो बैठक बुलाई गई है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के पार्लियामेंट्री बोर्ड द्वारा जो उम्मीदवार तय किया गया है, उसका नॉमिनेशन जो है वो भरा जाएगा। भारतीय जनता पार्टी ने एक उड़ीसा के हम्बल बैकग्राउंड से आने वाली आदिवासी महिला, जो सामाजिक कार्यकर्ता भी है और उन्होंने एक अध्यापक के रूप में भी काम किया है और कर्मचारी के रूप में भी काम किया है और उड़ीसा विधानसभा में एक उत्कृष्ट विधायक का जो है वो पुरस्कार भी प्राप्त किया है। दो बार राज्य मंत्री के रूप में उड़ीसा सरकार में जो है नवीन पटनायक के मंत्रिमंडल में वो पदवी शोभित करती रही हैं। और आदिवासी क्षेत्रों के लिए, आदिवासी लोगों के लिए उन्होंने जो सेवा की है, उस सारी बैकग्राउंड को देखते हुए राष्ट्रपति का उम्मीदवार उन्हें बनाया गया है। 2014 के बाद आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो है वो एक हर विषय में जो है वो परिवर्तन किया है। पहले अनुसूचित जाति से संबंधित रामनाथ कोविंद जी को राष्ट्रपति बनाया, जिनका कार्यकाल बहुत अच्छा रहा है। और इस बार एक आदिवासी और महिला, उनको जो है वो राष्ट्रपति के रूप में जो है वो उम्मीदवार बनाया है, जो आने वाले समय में भारत के राष्ट्रपति के रूप में देश का नेतृत्व करेंगे। मैं समझता हूँ कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की सोच शुरू वहीं से होती है जहाँ बाकियों की सोच जो है वो बंद हो जाती है। ये एक बहुत ही अच्छा निर्णय है। भारतीय जनता पार्टी का अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लोगों के बीच जो है वो बहुत अच्छा जो है वो काम भी है। और देश में सभी प्रकार के जो लोग हैं अलग अलग समुदाय हैं, ट्राइबल्स हैं, यहाँ पर अनुसूचित जाति के लोग रहते हैं, यहाँ पर ओबीसी बैकग्राउंड के लोग रहते हैं। इनमें जो है वो एक निचले स्तर का व्यक्ति भी देश के सर्वोच्च पद पर जो है वो पहुँच सकता है। ये मैं समझता हूँ कि बहुत ही जो है वो लोकतंत्र कैसे जो है चल सकता है, इसको दर्शाने वाला जो है एक महत्वपूर्ण निर्णय है। मैं इसका अभिनंदन करता हूँ और हिमाचल प्रदेश के हमारे जो हैं वो सभी विधायक और सांसद जो है वो द्रौपदी मुर्मू जी जो हमारी राष्ट्रपति की उम्मीदवार हैं, उन्हें समर्थन देंगे। इस बात का जो है वो मैं विश्वास रखता हूँ। देखिए, मैं समझता हूँ कि जिस प्रकार की बैकग्राउंड का उम्मीदवार भारतीय जनता पार्टी, जो हिंदुस्तान की आज शासकीय पार्टी है, उसने तय किया है, उसको सबका समर्थन प्राप्त होना चाहिए। जब उनको मालूम है कि उनका प्रत्याशी जो है वो जीत नहीं सकता, केवल मात्र जो है वो सांकेतिक रूप से जो है वो चुनाव में किसी को उम्मीदवार बनाएँ, ये उपयुक्त नहीं होगा।